हाय friends, best business nb channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के व्हिडीओ में हम आपको 24 egg, जी हाँ दोस्तों, 24 अंडों वाला न्यू मॉडल इनक्यूबेटर बता रहे हैं दोस्तों। जी हाँ, जैसा कि आप देख रहे हो दोस्तों, ये 24 अंडों वाला machine है। इसके साथ क्या-क्या चीज़ें आती है ये भी मैं आपको बताऊंगा, इसको ऑपरेट कैसे करना है ये भी मैं आपको बताऊंगा, और ये machine पूरी तरह से कैसे असेंबल होती है ये भी मैं आपको व्हिडीओ में बताऊंगा और इसकी पूरी जानकारी भी आपको दूंगा। अगर आपको machine के बारे में पूरी तरह से जानकारी लेना है तो आप हमारी व्हिडीओ को पूरा अंत तक ज़रूर देखना, बीच में स्किप मत कीजिएगा। जैसा कि आप देख रहे हो दोस्तों, ये इसके पैनल है दोस्तों, जिसकी मदद से ये असेंबल होता है। जी हाँ, ये दो पैनल और ये दो पैनल, चार पैनल इसके साथ आते हैं दोस्तों। चूज़ों को दाना पानी देने के लिए एक प्लेट आती है दोस्तों, Candaling करने के लिए Candaling टॉर्च आता है। इसमें पानी डालने का सिस्टम पूरी तरह से ऑटोमेटिक है दोस्तों। बॉटल से इसके अंदर अपने आप पानी जाता है, तो बॉटल लगाने के लिए तीन ब्रैकेट आते हैं दोस्तों। ये इसके टर्नर की पाइप है दोस्तों, और 18 दिन के बाद हैचिंग करने के लिए इसके साथ ये एक जाली आती है। तो अब मैं आपको machine बता दूं। जी हाँ दोस्तों, ये देखिए, ये इसका कंट्रोल पैनल है दोस्तों। जी हाँ, आप देख सकते हो, बैटरी से, बिजली से भी चलता है और बैटरी से भी machine चलता है। जी हाँ दोस्तों, 12 वोल्ट बैटरी से भी आप इस machine को ऑपरेट कर सकते हो और बिजली से भी। इसके साथ, इसके साथ दोस्तों एक पावर कॉर्ड आता है और एक स्प्रे बॉटल भी आती है। और आप इसका टर्नर देख सकते हो, ये देखिए, इस तरह से इसका टर्नर आता है दोस्तों। तो सबसे पहले मैं आपको टर्नर कैसे लगता है यही बता देता हूँ। इसको मैं ओपन कर लूँ, आप देख सकते हो इसके साथ ये छह पाइप आए हुए दोस्तों। इसके एक तरफ एक व्हील लगा हुआ है दोस्तों, गियर, और दूसरी तरफ से नॉर्मल है। तो आपको क्या करना है, गियर वाली जो साइड है वो इधर रखना है दोस्तों। ये देखिए, आप इनकी साइज को कम ज़्यादा भी कर सकते हो। अगर आपका अंडा, अगर चिड़िया वगैरह का अंडा है, छोटा अंडा, तो आप इसकी साइज़ को कम ज़्यादा भी कर सकते हो। मुर्गी के साइज़ के लिए, Duck के साइज़ के लिए, आप जो भी अंडे जिस साइज़ के रख रहे हो दोस्तों, उस साइज़ से आप इसे ऑपरेट कर सकते हो। और ये जिसको ग्रे गेयर नहीं है दोस्तों, वो पाइप यहाँ लगता है। इसको यहाँ पे एक छोटा मोटर है दोस्तों, वो इस शार्प को घुमाता है और शार्प के साथ ये पूरे गेयर घूमते हैं और गेयर के साथ पाइप घूमता है दोस्तों, और पाइप पर रखा हुआ अंडा अपने आप टर्न होता है। ये हो गया दोस्तों नीचे का ब्रैकेट। तो नीचे के ब्रैकेट में आपको दिख रहा है यहाँ पे लैटर लगाने के लिए तीन छेद है। तो अभी आप देख सकते हो, इसके साथ दोस्तों ये पावर कॉर्ड है, इसको मैं साइड में रख दूँ। ये स्प्रे बॉटल को भी साइड में रख देता हूँ दोस्तों। सिर्फ अभी इसमें कि ये तीन लेटर ले लेता हूँ। तो आप देख सकते हो ये तीनों लेटर यहाँ पे लगती है दोस्तों। जी हाँ, आप इसको डायरेक्टली बॉटल अटैच कर सकते हो। ये देखिए, ये लग गई लेटर और ये तीसरी लेटर। ये लेटर में से ही पानी अंदर जाता है दोस्तों, और पूरी तरह से पानी ऑटोमेटिकली, इसमें का पानी अगर ख़त्म होता है तो बॉटल में से ऑटोमेटिकली पानी अंदर जाता है। बॉटल इस लेटर को इस तरह से लगती है दोस्तों। इसके साथ छोटी-छोटी लेटर आती है। इस लेटर को आप एक फीट डेढ़ फीट का भी कर सकते हो। जी हाँ, अभी फ़िलहाल मैंने एक स्टैंड लगा दिया है। आप ये दूसरा और ये तीसरा, ऐसे तीन बॉटल एक साथ लगा सकते हो दोस्तों। बॉटल कैसे लगाना है ये भी बताऊंगा, लेकिन अब सबसे पहले तो अपन machine को असेंबल कर लेते हैं। तो machine को असेंबल करने के लिए इसके साथ छोटे-छोटे स्क्रू आते हैं, इसको मैं साइड में कर दूं और इन पैनल को ले लूं। अभी क्या करना है दोस्तों, ये स्क्रू की मदद से इस पैनल को जोड़ना है। जी हाँ दोस्तों, तो ये देखिए ये पैनल इसके ऊपर इस तरह से लगता है। ये देखिए ये पैनल यहाँ पे लगेगा, ये वाला पैनल यहाँ पे लगेगा। जी हाँ, और इनको बीच में इसको इस तरह से जोड़ना पड़ेगा। ये देखिए, तो अभी हम इसको असेंबल कर लेते हैं। इसको असेंबल करते समय उधर के साइड से स्क्रू डालना है, इधर से उसकी बोल्ट डालना है दोस्तों। जी हाँ, और इसके साथ जो इसका स्क्रू ड्राइवर आया है, ये देखिए, इसकी मदद से आप डायरेक्टली इसे फिक्स कर सकते हो। ये देखिए दोस्तों, ये हमने लगा दिया है। जब भी आप इसको जोड़ोगे तो ध्यान रखना, जी हाँ, कि ये सबसे बाहर के साइड में ये उभार वाली पट्टी आनी चाहिए जो यहाँ पे फंसती है। जी हाँ, इस तरह से आपको इसको भी जोड़ना है। तो अभी देखो, इसको जोड़ने के लिए मुझे पता ही ये साइड बाहर के साइड में रहेगी। ये देखिए मैं इसको लगा रहा हूँ। ये लगाने के बाद में ऐसे एक दूसरे के साथ आनी चाहिए। तो अभी इधर के साइड में मैं लगा देता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पे स्क्रू डाल दूंगा, ये भी एक स्क्रू डाल दूंगा, और ये जो छोटा सा बोल्ट है वो पीछे से मैं वो ब्रैकेट में फंसा के इसको घुमा दूंगा। जी हाँ।
इसमें ध्यान रखना कि ये इधर की साइड जो है, ये आप देख रहे हो जहाँ पे ये छोटा बोल्ट फंसता है दोस्तों, ये वाला, ये जो छोटा बोल्ट है ये जिस साइड में फंसता है तो ये जो दूसरी साइड है ये बाहर से रहेगी उसके। जी हाँ, ये साइड बाहर से रहेगी ताकि हम ये बोल्ट इधर से डाल सकें। जी हाँ, सीधा सीधा सिंपल फंडा है दोस्तों, कोई इसमें बड़ी बात नहीं, कोई भी इसे इजीली असेंबल कर सकता है। ये देखिए दोस्तों, हमारा कैबिनेट पूरी तरह से बन चुका है। जी हाँ, यहाँ पे लिखा भी है, ऊपर के साइड का एरो लिखा है, तो ये साइड आपको ऊपर रखना है ताकि ये साइड नीचे इसमें फंस जाए। ये देखिए, ये दो, ये पूरी तरह से फंस चुकी है दोस्तों। ये इसका दोस्तों ऊपर का पैनल, जी हाँ, इसके अंदर फैन लगी होती है, हीटर कॉइल लगी होती है दोस्तों, एसी वाली, बैटरी वाली दोनों। जी हाँ, मैंने जैसा बोला आपको, ये बैटरी और बिजली दोनों से चलता है। इसको आपके इसको ऊपर लगाना है, लेकिन ये जो टर्निंग कनेक्शन है, जी हाँ, मोटर का, वो ये टर्निंग सॉकेट में आपको फंसाना होता है। तो इसको मैं इसमें फंसा दूँ, ये देखिए, ये इजीली लग जाता है। ये देखिए, इसको अच्छा दबा देना है, कट करके आवाज़ आई, इसका मतलब ये लग गई। अब इसको इसके ऊपर रख देना है। जी हाँ, ये आपका machine ऑपरेटिंग के लिए तैयार है दोस्तों। सबसे पहले तो मैं इसको आपको बैटरी से चालू करके बताऊँ। तो बैटरी से चालू करने के लिए इसके साथ इसकी बैटरी कॉर्ड आई है दोस्तों, इसको इसके अंदर डालना है और आप 12 वोल्ट की कोई भी छोटी बड़ी बैटरी लगाकर इसे ऑन कर सकते हो। तो अभी फ़िलहाल मेरे पास मेरे पास ये बारह बाय बारह का बैटरी है जो पंप में लगता है, कृषि पंप में। तो इससे ही मैं इसको चला के बताऊंगा। ध्यान रखना कि प्लस और माइनस गलत नहीं होना चाहिए। अगर रेड वाला रेड और ब्लैक वाला ब्लैक को नहीं लगाओगे तो machine चालू तो नहीं होगा, machine ख़राब हो जाएगा। ये आप देख सकते हो machine बैटरी से शुरू हो चुका है। जी हाँ, अभी ये अंदर का टेम्परेचर 28 डिग्री सेल्सियस बता रहा है। तो अभी मैं इसको निकाल लूँ। अब मैं आपको इसको बिजली से चालू करके बताऊंगा। तो बिजली से चालू करने के लिए मैं एक कॉर्ड का इस्तेमाल करूँ जो इसके साथ आई हुई है। ये इसको मैं यहाँ पे फंसा दूँ दोस्तों। ये देखिए, मैंने पावर कॉर्ड लगा दी। अब मैं इसको प्लगिंग कर देता हूँ। ये देखिए, ये बिजली से चालू हो गया। सबसे पहले तो मैं आपको इसके डिस्प्ले के बारे में जानकारी दे दूं। ये देखिए, सिंगल डिस्प्ले है। जी हाँ, न्यू मॉडल में सिंगल डिस्प्ले आया है दोस्तों, लेकिन इसका जो कंट्रोल पैनल है वो बहुत बढ़िया है सिंगल डिस्प्ले का। इसमें चार बटन है, पहली सेट वाली, दूसरी प्लस वाली, तीसरी माइनस वाली और एक Candaling टॉर्च वाली। Candaling टॉर्च यहाँ पे, अगर मैं Candaling टॉर्च वाले बटन को प्रेस करता हूँ और छोड़ता हूँ तो Candaling टॉर्च लग जाती है। आप इसके ऊपर अंडों की Candaling कर सकते हो। जी हाँ, तो अभी फ़िलहाल मैं इसको यहीं से बंद कर दूँ।
अब मैं आपको डिस्प्ले के बारे में बता दूं, ये अंदर का टेम्परेचर बताता है। जी हाँ दोस्तों, अभी 29 डिग्री सेल्सियस अंदर का टेम्परेचर है। अंदर हीटर चालू है करके ये जो हीटर वाला इंडिकेटर है दोस्तों, आप देख सकते हो, ये छोटा सा, ये अभी ऑन है। जैसे ही टेम्परेचर 38 डिग्री बन जाएगा या जो भी सेट करोगे आप 37.8 वो बन जाएगा, तो ये ब्लिंक करना शुरू कर देगा। ये देखिए दोस्तों, machine के अंदर 37.8 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बन चुका है करके जो अभी तक हीटर की इंडिकेटर ऑन थी, अभी वो ब्लिंक करना शुरू हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, टेम्परेचर बन गया करके ब्लिंक कर रही थी, अभी टेम्परेचर जैसे ही ओवर हो जाएगा वो पूरी तरह से ऑफ हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही 37 पॉइंट अगर 9 होता है या उसके ऊपर जाता है तो ये पूरी तरह से ऑफ भी हो जाती है। इस तरह से ये इंडिकेटर काम करता है दोस्तों। इसके अंदर टेम्परेचर अभी सेट कितना है ये चेक करने के लिए आप सेट वाली बटन को एक बार प्रेस कर दीजिए। देखिए 37.8 डिग्री सेल्सियस इसके अंदर सेट है। उसी को फिर से दबाओगे दोस्तों तो वो चले जाएगा वापस। अभी आप देख सकते हो बैटल टेम्परेचर, जी हाँ बैटल टेम्परेचर यानी अंदर का टेम्परेचर 30.9 डिग्री सेल्सियस है। जी हाँ दोस्तों, ये जो घूमने वाला इंडिकेटर है दोस्तों, ये machine ऑन का इंडिकेटर है। जी हाँ, अगर आपको टेम्परेचर कम ज़्यादा करना है तो आप सेट वाली बटन को एक बार दबा दीजिए और प्लस और माइनस से आप टेम्परेचर बढ़ा भी सकते हो। जैसे अभी आप देख सकते हो मैंने 38.2 डिग्री सेल्सियस सेट किया और मैं सेट वाली बटन दबा के बाहर आ जा रहा हूँ। क्या सेट हुआ दबाने के लिए फिर से आप देख लीजिए 38.2 सेट हुआ था, लेकिन मुझे 37.8 ही रखना है तो मैंने 37.8 किया है, सेट वाली बटन को फिर से दबा दिया है। इस तरह से आप इसकी सेटिंग वगैरह कर सकते हो। ये जो प्लस वाली बटन है, वैसे तो हर दो घंटे बाद इसके अंदर के जो एग्स है वो अपने आप रोटेट होते हैं। जी हाँ, अंडे अपने आप रोटेट होते हैं, लेकिन अगर आपको मैनुअली अंडा रोटेट हो रहा है कि नहीं रोटेट हो रहा है ये चेक करने के लिए आप प्लस वाली बटन दबा दीजिए तो एग रोटेशन machine काम करना शुरू कर देता है। जी हाँ दोस्तों, ये देखिए आप ऊपर, ये देखिए ज़्यादा कुछ तो नहीं दिखेगा, बट ये जो machine की शार्प है दोस्तों वो हल्की हल्की सी घूम रही है। जी हाँ, बहुत स्लोली स्लोली घूमती है दोस्तों, करके एकदम क्लियर नहीं दिखती है। आप देख सकते हो ये machine की शार्प घूम रही है दोस्तों। जी हाँ, machine की शार्प के साथ पाइप भी घूमते हैं और पाइप के ऊपर जो अपन अंडे रखते हैं दोस्तों, जैसा अभी फ़िलहाल मेरे पास ये अंडे हैं, मैं इनको रख दूँ एग्जाम्पल के तौर पे दोस्तों, मैं यहाँ पे तीन ही अंडों को रख रहा हूँ। ये देखिए धीरे धीरे अंडा घूमता है दोस्तों, दिखता भी नहीं है, बहुत स्लोली स्लोली घूमता है। तो अब ये तो हो गया दोस्तों अंडे रखने का, रोटेशन का और टेम्परेचर कंट्रोलर का। अब बात करते हैं दोस्तों पानी डालने की। तो मैंने पहले ही बोला मार्केट से ये साइज़ की लेटर थोड़ी लंबी वाली ले लेना। अगर लंबी वाली लेटर नहीं है, यही लेटर से इस्तेमाल करना है तो आप इसको यहाँ से निकाल लीजिए।
जी हाँ, इसको यहाँ से निकाल लीजिए। ऐसी कोई भी तीन बॉटल ले लीजिए। जी हाँ, इसमें पूरी तरह से पानी भर लेना है, उसको यहाँ पे फिक्स कर देना है। जी हाँ दोस्तों, इसको फिक्स कर देना है ऐसे रख के। अगर जैसे ही पलटाओगे पानी निकलना शुरू हो जाएगा, तो इसको ऐसा फिक्स कर देना। उसके बाद में इस लेटर को मोड़ लेना दोस्तों इस तरह से, और मोड़ने के बाद आपको इसको पलटाना है। और इधर से निकल गया, मैंने फिक्स नहीं लगाया था, अच्छी तरह से लगा लेना है। ये देखिए, और जैसे पलटाने के बाद इसको इसके अंदर लगा देना है। जी हाँ, इसको इसके अंदर लगा देना है दोस्तों। और फिर आप इस मोल्ड को छोड़ दीजिए तो ये आपका पानी जाना शुरू हो जाएगा। इस तरह से आप तीनों बॉटल को लगा सकते हो। जी हाँ दोस्तों, एकदम सिंपल machine है, सिंपल फंडा है। ये बैटरी से भी चलता है, बिजली से भी चलता है और इसका वाटर सिस्टम ऑटोमेटिक है। कम कीमत में मिलने वाला सबसे बढ़िया इनक्यूबेटर दोस्तों, आप इसको खरीद कर अपने घर पर ही अंडों से चूजे बना सकते हो। अगर आपको इसको परचेस करना है तो वीडियो में दिए हुए नंबर पर सुबह 11 बजे से लेकर शाम को 6 बजे तक आप कभी भी कॉल कर सकते हो। हम ऑल इंडिया होम डिलीवरी करवाते हैं, हमारे पास कैश ऑन डिलीवरी ऑप्शन भी अवेलेबल है। वीडियो में दिए हुए नंबर पर सीधा व्हाट्सअप कर सकते हो और इसकी प्राइस हमसे जान सकते हो और हमें ऑर्डर भी कर सकते हो। आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप सभी मित्रों का धन्यवाद।